So hello everyone, भाईयों और बैनों, आप लोगों में बहुत सारे बच्चे एक ही सवाल पूछते हो कि University of Calcutta क्या students को practical paper में state marking देता है या फिर नहीं देता है तो भाईयों और बैनों मैं अगर बोलूँगा तो आपको इस्वास नहीं होगा आईये और आप खुद देख लिजे, देखिए ये जो sums है ना ये पूरा गलत है तो इसमें एक भी marks नहीं मिला है ये जो sums है ना ये सही है लेकिन ये sums सही था इसका तो इसमें इसको 5 marks मिला है ठीक है 6 marks है कोश्चत था 5 marks दिया है ये question में थोड़ा सा सही था तो इसमें 2 marks मिला है भाई ठीक है इसमें भी 2 marks मिला क्योंके sums पुरा सही नहीं था इसलिए फिर भी 2 marks मिला है इसमें 3 marks मिला ये sums भी पुरा सही नहीं था फिर भी इसको 3 marks मिला है students को ठीक है भाई और इस सम्स में भी देख लिजे आप उनिवर्सिटी ने दो मार्क्स दिया है पुरा सही ना होने के बाद भी तो भाईयों और बैनों मैं आपको कहना चाहूंगा कि देकि उनिवर्सिटी वाले जो टीचर्स है वो लो मार्क्स देने के लिए रेडी है लेकिन डिपेंड करता है कि कौन तीचर आपका पेपर चेक कर रहा है स्टेप मार्किन डेफिनिटली उनिवर्सिटी कहता है अपने स्टुडिन्स को एक थोड़ा बहुत स्टेप मार्किन दीजे बड़ते के step marking practical paper में तब होता है न जब आपका एक सही जगह तक सही वो answer आप सोचोगे कि एक तम touch कर दिये format बना दिये और हमको marks मिल जाए ये practically possible नहीं है तो कैसा लगा है वीडियो कमेंट करके बताना और अगर कहीं join नहीं कि हो तो अपने भाई के पास जल्दी से join करो मेरा number note करो 9874411552 और वीडियो को share करो चैनल को subscribe करो जल्दी